हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आज हम जो कि MinistryOfSocialJusticeAndEmpowerment ने जो है अभी हाल ही में support for Marginalized Individuals for Livelihood and Enterprise SMILE नाम का एक जो योजना, जो स्कीम जो है उसको आ, उसकी प्लानिंग की है। तो अभी ये जो योजना, ये जो स्कीम जो है वो अभी इसमें अभी केंद्रीय क्षेत्र की जो भिखारियाँ यानी कि सेंट्रल एरियाज के जो भिखारियाँ बेगर जो है उनके व्यापक पुनर्निवास के लिए एक योजना नाम का एक जो उपयोजना जो है वो भी शामिल है। तो आज जो है हम आज के इस वीडियो में इसी बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे, जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट होगा और जो भी आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं उन सब के लिए भी बहुत ही फायदेमंद होगा। तो इस वीडियो को जो है एंड तक जरूर देखिएगा और अभी तक अगर आप लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आपको अगला नोटिफिकेशन मिल सके। और साथ ही जो है इस वीडियो को एंड तक देखने के साथ साथ Like करना प्लीज़ मत भूलिएगा। सो चलिए आज का जो डिस्कशन है वो अभी शुरू करते हैं। तो हाल ही में जो है सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय ने जो है स्माइल आजीविका और उद्यम के लिए सीमांत व्यक्तियों के हेतु समर्थन इस नाम का एक जो योजना जो है तैयार किया है, यानी कि support for Marginalized Individuals for Livelihood and Enterprise SMILE, जो कि MinistryOfSocialJusticeAndEmpowerment ने जो है ये जो स्माइल नाम का एक जो स्कीम जो है उसको शुरू किया है, सॉरी तैयार किया है इसके ये स्कीम को। और इसमें जो है अभी जो कि सेंट्रल एरियाज के जो बैगर्स जो है उनके व्यापक पुनर्निवास के लिए जो है एक योजना जो है उसके नाम का एक उपयोजना भी इसमें शामिल है। ठीक है, तो अभी ये जो स्कीम जो है उसके बारे में थोड़ा सा जानते हैं। तो भिखारियों और ट्रांसजेंडरों के लिए जो है मौजूदा योजनाओं के विलय के बाद जो है ये एक नया योजना है, स्कीम है। और ये जो स्कीम जो है वो अभी स्टेट हो या यूटीज हो, उनके क्षेत्र सरकारों और शहरी स्थानीय निकायों के पास जो उपलब्ध मौजूदा आश्रय गृह जो है उनके उपयोग के लिए भिक्षावृत्ति में लगे व्यक्तियों के लिए पुनर्वास सुनिश्चित करती है। तो मौजूदा आश्रय गृहों की अनुपलब्धता के मामले में जो है कार्यान्वयन एजेंसियों द्वारा यानी कि इम्प्लीमेंटेशन एजेंसियों के द्वारा जो है समर्पित डेडिकेट जो आश्रय गृह जो है वो स्थापित किए जाएँगे। तो इसका फोकस कहाँ पे होगा थोड़ा सा उसके बारे में हम जानते हैं कि ये जो स्कीम जो है इसके केंद्र में बड़े पैमाने पर जो है पुनर्वास, चिकित्सा सुविधाओं का प्रावधान, परामर्श, जो कि बुनियादी दस्तावेज, शिक्षा कौशल विकास आदि है। और अनुमान है कि ये जो स्कीम जो है इसके तहत लगभग साठ हजार सबसे गरीब व्यक्तियों को जो है गरिमापूर्ण जीवन जीने के लिए जो है लाभान्वित किया जाएगा। तो इसकी जो कार्यान्वयन यानी कि इम्प्लीमेंटेशन जो है वो क्या है, तो इसे जो है स्टेट हो या यूटी जो क्षेत्र जो एरिया जो है उनकी सरकारों, संस्था मतलब स्थानीय शहरी निकायों, शैक्षिक संगठनों, समुदाय आधारित संगठनों, सीबीओएस संस्थानों और अन्य के जो सहयोग से जो है लागू किया जाएगा। तो अभी ये जो भिखारियों के व्यापक पुनर्वास के लिए जो ये जो स्कीम है वो क्या है? तो शिक्षावृत्ति मतलब सॉरी भिक्षावृत्ति में जो लगे व्यक्तियों के लिए जो है ये एक व्यापक योजना होगी, यानी कि बेगर्स जो है इस प्रोफेशन में जो है तो उन लोगों के लिए जो है ये बहुत ही मतलब व्यापक एक स्कीम होगी। और इस स्कीम को जो है चुनिंदा शहरों में पायलट आधार पर लागू किया गया है, जहाँ पे जो कि भिखारी जो समुदाय जो है उनकी संख्या ज़्यादा है। तो साल 2019 से 20 के दौरान जो है मंत्रालय ने भिखारियों के कौशल विकास कार्यक्रमों हेतु जो है राष्ट्रीय सामाजिक रक्षा संस्थान एनआईएसडी को जो है एक करोड़ रुपए और राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग वित्तीय एवं विकास निगम एनबीसीएफडीसी को जो है सत्तर लाख रुपए की राशि जारी की। तो अभी ये जो है भारत भारत में जो है भिक्षावृत्ति की स्थिति क्या है? तो ये जो है 2011 की जनगणना के अनुसार जो है भारत में भिखारियों की जो कुल संख्या जो है four lakhs thirteen thousand six seventy है, जिसमें से two lakhs twenty one thousand six seventy three वो मेल है और one lakhs ninety one thousand nine ninety seven जो है वो फीमेल है। तो और इसके अलावा जो पिछले जो जनगणना जो है उसके बाद से जो है इस आ, मतलब संख्या में जो है वृद्धि हुई है। तो अभी पश्चिम बंगाल इस लिस्ट में जो है सबसे ऊपर है, सबसे मतलब उसके बाद जो मतलब कंटिन्यू जो मतलब आता है क्रमशः जो आता है दूसरे और तीसरे नंबर पर उत्तर प्रदेश और बिहार का स्थान आता है। देन साल 2011 की जनगणना के अनुसार जो है लक्षद्वीप में भिखारियों की संख्या मुश्किल से केवल दो है, तो वहाँ सबसे ज़्यादा कम है लक्षद्वीप में। तो केंद्र शासित प्रदेशों में जो है नई दिल्ली में सबसे अधिक मतलब सबसे ज़्यादा जो है दो हज़ार एक सौ सत्तासी भिखारी थे। उसके बाद जो है चंडीगढ़ में जो है इनकी जो नंबर जो है संख्या जो है 121 थी। तो पूर्वोत्तर राज्यों में से जो है असम में 22,116 भिखारियों के साथ लिस्ट में जो है सबसे ऊपर है, और जबकि मिजोरम में जो है 53 मतलब तिवन जो कि मतलब भिखारियाँ जो है 53 जो भिखारियाँ जो है उनके साथ निचले स्थान पर है मिजोरम सबसे निचले स्थान पर है नॉर्थ ईस्ट एरियाज में, नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स में से। और हाल ही में जो है सर्वोच्च न्यायालय भिक्षावृत्ति रोकथाम अधिनियम के तहत जो है विभिन्न राज्यों में जो कि भिक्षावृत्ति को जो है अपराध की श्रेणी से हटाने के लिए एक याचिका पर विचार करने हेतु सहमत हुआ है। तो अभी ये जो है ये हमने थोड़ा सा इसके बारे में डिटेल में डिस्कस किया है। तो आज के लिए इतना ही है। कल हम फिर मिलते हैं एक नए टॉपिक के एनालिसिस के साथ वीडियो के। तब तक के लिए जो है हमारा जो चैनल जो है इसको देखते रहिएगा, लाइक शेयर सब्सक्राइब करना प्लीज़ मत भूलिएगा। कोई अगर सुझाव होगा तो कमेंट करना प्लीज़ मत भूलिएगा, क्योंकि आपका जो सपोर्ट है वो हमें बहुत ही मोटिवेट करता है हार्डवर्क करने के लिए।
और ऐसे वीडियोस को जो है आपके सामने प्रस्तुत करने के लिए, क्योंकि ऐसे वीडियोस को जो है बनाने के लिए हमें बहुत ही रिसर्च और परिश्रम की ज़रूरत होती है। तो आशा करती हूँ हमारे परिश्रम को आप लोग सपोर्ट ज़रूर करेंगे। So please keep supporting us and keep watching our videos, like, share and subscribe. Take care. जय हिंद।